हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी को हमारे यूट्यूब चैनल JP classes पे। आज हम लोग कक्षा 6 का इतिहास का chapter 5 देखेंगे। इससे पहले के वीडियो में हम लोग chapter 1, chapter 2, chapter 3 और 4 अच्छी तरह से समझ चुके हैं। आज के वीडियो में हम लोग chapter 5 देखेंगे, जिसका नाम है जिसका नाम है राज्य, राजा और एक प्राचीन गणराज्य। यह चैप्टर का नाम है। अब समझ लेते हैं राज्य। राज्य क्या होता है। तो राज्य उस संगठित इकाई को कहते हैं, राज्य उस संगठित इकाई को कहते हैं जो शासन सरकार के अधीन होता है। जो कोई एक संगठित इकाई क्षेत्र होता है जो एक शासन के अधीन होता है, यानी सरकार के अधीन होता है। और राज्य संपूर्ण संपूर्ण संप्रभुता संपन्न संपन्न होता है। इसके अलावा किसी शासकीय इकाई या उसके किसी भाग को भी राज्य कहते हैं। जैसे भारत के अनेक प्रदेशों को भी राज्य कहा जाता है, तो राज्य यह होता है। उसके बाद है राजा। तो राजा किसे कहते हैं? तो किसी राजकुमार को या शासक को या सम्राट को राजा कहा जाता है। कोई भी राजकुमार हो या शासक हो या सम्राट हो तो उसे राज्य कहा जाता है। और एक प्राचीन गण गणराज्य, गणराज्य का मतलब होता है गणतंत्र, मतलब कि सरकार का एक रूप जिसके देश को सार्वजनिक मामला माना जाता है, जिसमें देश को सार्वजनिक मामला माना जाता है उसे गणराज्य कहा जाता है। और ना कि शासकों की निजी संस्था या संपत्ति होती है, इस पे ना किसी की निजी संस्था संपत्ति होती है। एक गणराज्य के भीतर सत्ता के प्राथमिक पद विरासतों में नहीं मिलते हैं। यह सरकार का एक रूप है जिसके अंतर्गत राज्य का प्रमुख राजा नहीं होता है। राज्य का कोई भी प्रमुख राजा नहीं होता, ये इसमें गणतंत्र होता है, लोगों द्वारा कोई चुना जाता है उसे गणराज्य कहा जाता है। तो चलिए अब चैप्टर शुरू करते हैं। चुनाव का दिन। चुनाव का दिन। जब संकरन संकरन उठा तो उसने देखा कि उसके नाना नानी वोट डालने जा रहे थे। संकरन नाम का एक लड़का है जो कि अपने बिस्तर से उठा तो उसने क्या देखा कि उसके जो नाना और नानी थे वो वोट डालने जा रहे थे। दरअसल वे चुनाव केंद्र पर सबसे पहले पहुंचना चाहते थे। वह क्यों सबसे पहले पहुंचने के लिए वह जा रहे थे। शंकरन जानना चाहता था कि आखिर वे इतने उत्साहित क्यों थे। आखिर वह इतने उत्साहित क्यों थे, यह जानना चाहता था शंकरन। उसके नाना जी ने उसे जल्दी में समझाने की कोशिश की और कहा, आज हम अपने शासकों का चुनाव करने जा रहे हैं। आज हम अपने शासकों का चुनाव करने जा रहे हैं। वोट के माध्यम से क्या किया जाता है, अपने शासक को चुना जाता है। तो वही उनसे बताया। कुछ लोग शासक कैसे बने, कुछ लोग शासक कैसे बने। तो लगभग पचास वर्षों से लगभग पचास वर्षों से हम अपने शासकों का चुनाव मतदान के जरिए करते आ रहे हैं। लगभग हम लोग क्या कितने वर्षों से, पचास वर्षों से मतदान के जरिए यानी वोट के जरिए शासकों का चुनाव करते आ रहे हैं। लेकिन बहुत पहले लोग शासक कैसे बनते थे, यह तो बात हो गई कि पाँच वर्षों से लगभग हम लोग मतदान के माध्यम से शासक का चुनाव करते हैं। लेकिन इससे पहले लोग शासक कैसे बनते थे, हमने अध्याय चार में पढ़ा था। इससे पहले लोग शासक कैसे बनते थे, हमने अध्याय चार में पढ़ा था। तो अध्याय चार में क्या था कि राजा संभवतः यानी लोगों द्वारा चुने जाते थे। जो राजा या शासक होते थे वह संभवतः लोगों द्वारा चुने जाते थे। परंतु करीब तीन सौ साल, तीन हजार साल पहले राजा बनने की इस प्रक्रिया में कुछ परिवर्तन दिखाई दिए। राजा बनने की इस प्रक्रिया में तीन हजार साल पहले कुछ परिवर्तन दिखाई दिए। कुछ लोग बड़े-बड़े यज्ञों को आयोजित कर कर राजा के रूप में प्रतिष्ठित होते थे। कुछ लोग क्या करते थे कि राजा के रूप में प्रतिष्ठित किस तरह से होते थे, बड़े-बड़े यज्ञों को आयोजित करके। अब यज्ञ क्या होता था, तो यज्ञ, यज्ञ में अश्वमेध मतलब घोड़ों को छोड़ा जाता था। चलिए आगे समझते हैं। इस तरह से लोग बनते थे। अश्वमेध यज्ञ यज्ञ एक ऐसी ही योजना था। अश्वमेध अश्वमेध यज्ञ जो था वह इसी प्रकार का एक योजना था। इसमें एक घोड़े को राजा के लोगों की देख रेख में स्वतंत्र विचरण के लिए छोड़ दिया जाता था और इस घोड़े को किसी दूसरे राजा ने रोका तो उसे वहाँ अश्वमेध यज्ञ करने वाले राजा से लड़ाई करनी पड़ती थी। मतलब क्या किया जाता था, घोड़े के ऊपर कुछ लिख कर उसे स्वतंत्र रूप से मंडल स्वतंत्र रूप से भूमंडल पर छोड़ दिया जाता था। इस घोड़े के जब किसी दूसरे राजा ने रोक रोका, रोक लेता था तो उसे जो अश्व छोड़ा है उस राजा से लड़ाई करनी पड़ती थी। अगर उन्होंने घोड़े को जाने दिया तो इसका मतलब यह होता था कि अश्वमेध यज्ञ करने वाला राजा उनसे ज़्यादा शक्तिशाली था। यदि किसी ने उसको छोड़ दिया, पकड़ा नहीं, तो इससे यह साबित होता था कि जो घोड़ा छोड़ा है वह इस राजा से बहुत ही शक्तिशाली है। इसके बाद उन राजाओं को यज्ञ में आमंत्रित किया जाता था और यह विशिष्ट पुरोहितों द्वारा संपन्न किया जाता था। अब पुरोहितों, पुरोहित क्या होता है? तो पुरोहित उन्हें कहते हैं जिनके पास सब कर्म कांड का लेखा जोखा होता है, जैसे शादी विवाह करवाना, ये सभी करवाना यजमानों के पुरोहित कहा जाता है। इसके लिए उन्हें उपहार से सम्मानित किया जाता था। इसके लिए उन्हें क्या किया जाता था? उपहार देकर सम्मानित किया जाता था। अश्वमेध यज्ञ करने वाला राजा बहुत शक्तिशाली माना जाता था। जो अश्वमेध यज्ञ करने वाला जो राजा हुआ करता था वह बहुत ही शक्तिशाली माना जाता था। यज्ञ में आमंत्रित सभी राजाओं, राजा उसके लिए उपहार लाते थे। जो शक्तिशाली राजा माना जाता था उसके लिए यज्ञ में सभी आमंत्रित राजा जिसे भी न्योता दिया जाता था वह सभी उपहार लेकर आया करते थे। इन सभी योजनाओं में राजा का एक मुख्य स्थान होता था। इन सभी योजनाओं में राजा का एक मुख्य स्थान होता था। उसे राज सिंहासन या बाघ की खाल से एक विशेष आसन पर बैठाया जाता था। युद्ध क्षेत्र में राजा का सारथी ही उसका सहचर होता था। सारथी का मतलब होता है, सारथी का मतलब क्या होता है बताते हैं। सारथी का मतलब होता है रथ चलाने वाला। सारथी का मतलब होता है रथ चलाने वाला। जो राजा का रथ चलाता था वह सहचर सहचर होता था, माने साथ साथ रहा करता था। यज्ञ के अक्सर अवसर पर राजा की विजयों तथा अन्य गुणों का गुणगान किया कर, गुणों का गान कराता था। जो वह सहचर होता था, जो साथ साथ रहने वाला व्यक्ति होता था, वह राजा के गुणगान किया करता था। राजा के सगे संबंधी खासकर उसकी रानियां तथा पुत्रों को भी कई छोटे छोटे अनुष्ठान करने होते थे। कई छोटे छोटे क्या किया जाता था? अनुष्ठान करना होता था। अन्य सारे आमंत्रित राजाओं का काम सिर्फ बैठकर यज्ञ की पूरी प्रक्रिया को देखना भर था। जो बाकी लोग आते थे राजा, आमंत्रित राजा, उन्हें सिर्फ यह सभी प्रक्रिया देखना था। राजा के ऊपर पुरोहित पवित्र जल के छिड़काव के साथ साथ अन्य कई अनुष्ठान किया करते थे।
विश्व अथवा वैश्य जैसे सामान्य लोग उपहार लाते थे, जिन्हें पुरोहित शूद्र मानते थे और उन्हें कोई अनुष्ठान में शामिल नहीं किया जाता था। जो शूद्र विश्व वैश्य लोग थे उन्हें सामान्य लोग उपहार लाते थे, जिन्हें पुरोहित शूद्र मानते थे और उन्हें अनुष्ठान में शामिल नहीं किया जाता था। बोला जा रहा है कि इस यज्ञ की उपस्थिति होने वाली एक सूची बनाओ, पेश के आधारों पर वहाँ कौन कौन से वर्ग शामिल थे यह बताना है। अब देखिए वर्ण, वर्ण क्या है, तो वर्ण सामान्यतः वर्ण के चार भागों में बांटा गया है, जिसमें हिंदू, हिंदुओं के वर्ण, वर्ण हिंदुओं में चार कोटियां में बांटी गई है, जिसमें ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र आते हैं। चलिए आगे देखते हैं। इस समय उत्तर भारत में खासकर गंगा यमुना क्षेत्र में कई ग्रंथ रचे गए थे। इसी समय उत्तर भारत में खासकर गंगा यमुना के क्षेत्र जो था उसमें कई ग्रंथ रचे गए थे। ऋग्वेद के बाद रचे होने के कारण ये उत्तर वैदिक ग्रंथ कहे जाते थे। ऋग्वेद के बाद यह सभी रचे होने के कारण क्या कहा जाता था? उत्तर वैदिक ग्रंथ कहा जाता था। इनके अंतर्गत सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद तथा अन्य ग्रंथ शामिल थे। पुरोहितों द्वारा रचित इन ग्रंथों में ग्रंथों में विभिन्न प्रकार के अनुष्ठान और उनके संपादन की विधियां बताई गई है। इसमें सामाजिक नियमों के बारे में भी बताया गया है। उस समय समाज में कई समूह थे। उस समय समाज में क्या हुआ करता था तो कई समूह थे, जिसमें पुरोहित, योद्धा, कृषक। पुरोहित यानी जो भविष्यवाणी वगैरह करते थे और पूजा पाठ वगैरह करवाते थे, उन्हें पुरोहित कहा जाता था। योद्धा यानी युद्ध करने वाला, कृषक यानी किसान, पशुपालक यानी पशु पालने वाला, व्यापारी यानी व्यापारी, शिल्पकार मूर्ति बनाने वाला, श्रमिक काम करने वाला, मछली पकड़ने वाले तथा जंगल में रहने वाले लोग शामिल थे। जहाँ कुछ पुरोहित तथा योद्धा वैभवशाली थे, वहीं कुछ कृषक और व्यापारी भी धनवान थे। दूसरी ओर पशुपालक, शिल्पकार, श्रमिक, मछली पकड़ने वाले, शिकारी तथा भोजन संग्राहक निर्धन थे। ये सभी जो पशुपालक, शिल्पकार और श्रमिक थे और मछली पकड़ने वाले, ये सभी क्या थे? निर्धन हुआ करते थे।
पुरोहितों ने लोगों को चार वर्गों में विभाजित किया। पुरोहितों में पुरोहित लोग जो थे उन्होंने लोगों को चार वर्गों में विभाजित किया, जिन्हें वर्ण कहा जाता है। वर्ण किसे कहा जाता है? तो वर्ण उसे कहा जाता है जिसमें हिंदू के लोगों को यानी पुरोहितों ने चार वर्गों में बांटा। उसके उनके अनुसार प्रत्येक वर्ण के अलग अलग कार्य निर्धारित थे। उनके अनुसार क्या था? प्रत्येक वर्ण के जो थे काम जो था अलग अलग रखा गया था। पहला वर्ण ब्राह्मण का था। पहला वर्ण जो था ब्राह्मण का था। उनका काम वेदों का अध्ययन, अध्यापन और यज्ञ कराना था। जो पहला वर्ण आता है वह उसमें आते हैं ब्राह्मण, जिनका काम क्या था? वेदों का अध्ययन और अध्यापन करना, जिनके लिए उन्हें उपहार भी मिलता था, जिसके लिए उनके उपहार भी मिलता था। दूसरा स्थान शासकों का था, जिन्हें क्षत्रिय कहा जाता था। दूसरा वर्ण में जो आते थे वह शासक हुआ करते थे, जिसे क्षत्रिय कहा जाता था। उनका काम युद्ध करना और लोगों की रक्षा करना था। उनका काम क्या हुआ करता था? क्षत्रिय लोगों का युद्ध करना और लोगों की रक्षा करना। तीसरे स्थान पर विश्व या वैश्य थे। इनमें कृषक, पशुपालक, व्यापारी आते थे। क्षत्रिय और वैश्य दोनों की यज्ञ करने का अधिकार प्राप्त था, परंतु वर्णों में अंतिम स्थान शूद्रों का जो था, इनका काम अन्य तीनों वर्णों की सेवा करना था। जो भी वर्ण थे, तीन वर्ण, पहला ब्राह्मण, क्षत्रिय, इन सभी का क्या करना था? वैश्य, इन तीनों के सेवा करना था। इन्हें कोई अनुष्ठान करने का अधिकार नहीं दिया गया था। औरतों और शूद्रों को भी समान माना गया था। महिलाओं महिलाओं तथा शूद्रों का वेदों के अध्ययन का अधिकार नहीं था। जो महिलाओं तथा शूद्रों थे उनका वेदों के अध्ययन करने का अधिकार नहीं था। पुरोहित के अनुसार सभी वर्णों का निर्धारित जन्म के आधार पर होता था। उदाहरण के तौर पर ब्राह्मण माता पिता की संतान ब्राह्मण ही होती थी। जो ब्राह्मण माता पिता के संतान होते थे वो ब्राह्मण ही होते थे। बाद में कुछ लोग को अछूत माना गया। अछूत वर्गों में कुछ शिल्पकार, शिकारी तथा भोजन संग्राहक शामिल हुए। साथ ही इनमें वे लोग भी आते थे जो शवों को दफनाने या जलाने का काम करते थे। इन लोगों से संपर्क अपवित्र माना जाता था। इन लोगों से जो संपर्क बनाया बनाना अपवित्र माना जाता था।
कई लोगों ने ब्राह्मण द्वारा बनाई हुई इस वर्ण व्यवस्था को स्वीकार नहीं किया। कई लोग ने जो इस प्रथा को बनाया गया उसको स्वीकार नहीं किया। कुछ राजा स्वयं को पुरोहितों से श्रेष्ठ मानते थे। जो कुछ राजा हुआ करते थे वह पुरोहितों से भी खुद को श्रेष्ठ मानते थे। कुछ लोग जन्म के आधार पर वर्ण निर्धारित सही नहीं मानते थे। इसके अतिरिक्त कुछ लोग व्यवसाय के आधार पर लोगों के बीच भेदभाव उचित नहीं समझते थे, जबकि कुछ लोग चाहते थे कि अनुष्ठान संपन्न करने का अधिकार सबका हो। कई लोग ने छुआछूत की आलोचना की। इस उपमहाद्वीप के पूर्वोत्तर क्षेत्र जैसे कई इलाकों में सामाजिक विभिन्नता, सामाजिक आर्थिक असमानता बहुत कम थी। यहाँ पुरोहितों का प्रभाव भी बहुत सीमित था। लोगों ने वर्ण व्यवस्था का विरोध क्यों किया? तो लोगों ने वर्ण व्यवस्था का विरोध इसलिए किया क्योंकि कुछ लोग को अछूत के नाम पर माना जाता था, कुछ को मतलब सबका अलग अलग तरह से सम्मान मिला था, सबको एक जैसा सम्मान नहीं मिला था, इसलिए लोगों ने उसका विरोध किया। अगला टॉपिक आता है जनपद। जनपद जनपद का मतलब होता क्या है? सबसे पहले जनपद समझते हैं। तो जनपद उसे कहते हैं जिसमें किसी राज्य या मंडल का निश्चित सीमा वाला वह भाग या खंड जो किसी प्रशासनिक अधिकार के अधीन होता है, जो किसी प्रशासन के अधीन होता है उसे जनपद कहा जाता है। महायज्ञ को करने वाले राजा अब जन के राजा ना होकर जनपदों के राजा माने जाने लगे। जनपद का शाब्दिक अर्थ होता है जन के बसने की जगह होता है। कुछ महत्वपूर्ण जनपद मानचित्र इतना में दिखाए गए हैं। यह जो चित्रित है धूसर पात्र की है। इस तरह के पात्रों में ज़्यादातर थालियाँ और कटोरियाँ ही मिली है। यह पात्र बहुत ही पतली सतह के सुंदर और चिकने हैं। शायद इसका प्रयोग खास मौके पर महत्वपूर्ण लोगों को भोजन परोसने के लिए किया जाता था। पुरातत्वविदों ने इन जनपदों की बस्तियाँ की खुदाई की। दिल्ली में पुराना किला, उत्तर प्रदेश में मेरठ के पास हस्तिनापुर और एटा के पास अतरंजीखेड़ा इनमें प्रमुख है। खुदाई से पता चला है कि लोग झोपड़ियाँ में रहते थे। खुदाई से क्या पता चला कि जो लोग रहते थे वह झोपड़ियाँ में रहते थे और मवेशियों तथा अन्य जानवरों को पालते थे। वे चावल, गेहूँ, धान, जौ, दालें, गन्ना, तिल तथा सरसों जैसी फसलें भी उगाया करते थे। क्या इस क्या इस सूची में तुम्हें किसी ऐसी फसल का नाम मिला जिसका उल्लेख अध्याय थ्री में नहीं है? तो हाँ, इसमें से अध्याय थ्री में किसका उल्लेख नहीं था? तो अध्याय थ्री में खाली जौ, गेहूं और चावल था, बाकी दालें वगैरह उसमें नहीं थी। लोग मिट्टी के बर्तन भी बनाते थे। जो लोग हुआ करते थे वह क्या करते थे? मिट्टी के बर्तन भी बनाते थे। इनमें कुछ धूसर और कुछ लाल रंग के होते थे। इन पूरा स्थलों में कुछ विशेष प्रकार के बर्तन मिले हैं जिन्हें चित्रित धूसर पात्र के रूप में जाना जाता है। जो विशेष प्रकार के बर्तन मिले हैं उससे चित्रित धूसर पात्र के रूप में जाना जाता है। जैसा कि इनके नाम से ही स्पष्ट है, इन बर्तनों पर चित्रकारी की गई होती है। ये आमतौर पर सरल रेखाओं तथा ज्यामितीय आकृतियों के रूप में थे या हैं। अगला टॉपिक है महाजनपद। करीब 2500 साल पहले कुछ जनपद अधिक महत्वपूर्ण हो गए, इन्हें महाजनपद कहा जाने लगा। जो जनपद हुआ करते थे वह 2500 साल पहले कुछ जनपद ज़्यादा महत्वपूर्ण बन गए थे, जिसे महाजनपद के नाम से जाने जाने लगा। मानचित्र चार में कुछ महाजनपदों को दिखाया गया है। अधिकतर महाजनपदों की एक राजधानी होती थी। कई राजधानियां में किलेबंदी की गई थी, अर्थात इनके चारों ओर लकड़ी, ईंट या पत्थर की ऊंची ऊंची दीवारें बनाई गई थी, किलेबंदी की गई थी और चारों ओर। ऐसा लगता है कि लोगों ने अन्य राजाओं के आक्रमण से डरकर अपनी सुरक्षा के लिए इन किलों का निर्माण किया। कुछ राजा अपनी राजधानी के चारों ओर विशाल, ऊंची और प्रभावशाली दीवार खड़ी कर अपनी समृद्धि और शक्ति का प्रदर्शन भी करते थे। जो कुछ राजाओं थे वह क्या करते थे, विशाल दीवारें खड़ी करके बड़े बड़े महल बनाकर अपनी समृद्धि और शक्ति का प्रदर्शन किया करते थे। इस तरह के किले के अंदर रहने वाले लोगों और उन क्षेत्र पर नियंत्रण रखना भी सरल हो जाता था। इससे क्या होता था कि उसके आसपास जो किले पर रहने वाले लोग हैं उसे नियंत्रण करना आसान हो जाता था। इस तरह के विशाल दीवार बनाने के लिए व्यापक योजना की आवश्यकता थी और लाखों की संख्या में ईंटों तथा पत्थरों का इंतजाम करना पड़ता था। इस तरह का जो किले या महलें बनाए जाते थे उसके लिए बहुत सारे ईंटों और पत्थरों का इंतजाम करना पड़ता था। हजारों स्त्री पुरुष तथा बच्चे इनके लिए अथक परिश्रम किया करते थे। इनके लिए संसाधनों की आवश्यकता पड़ती होगी या पड़ती थी।
अब राजा सेना रखने लगे थे। अब फिर राजा क्या करने लगे थे? सेना रखने लगे थे। सिपाहियों को नियमित वेतन देकर पूरे साल रखा जाता था। कुछ भुगतान संभवतः आहत सिक्कों के रूप में होता था। इन सिक्कों के बारे में तुम अध्याय आठ में पढ़ोगे। जो सिक्के के उल्लेख है उसको हम लोग को चैप्टर एट में पढ़ना है। ये देखिए इस प्रकार से बड़े बड़े दीवारें, ये किला का दीवार है जो बड़ी बड़ी बनाई जाती थी। कौशाम्बी किले की दीवार, यह चित्र उत्तर प्रदेश के इलाहाबाद के पास मिली ईंट की दीवार का अवशेष है। इसके एक भाग का निर्माता संभव पच्चीस सौ साल पहले हुआ था। अब अगला टॉपिक है कर यानी टैक्स। महाजनपदों के राजा विशाल किले बनवाते थे और बड़ी सेना रखते थे, इसलिए उन्हें प्रचुर साधनों की आवश्यकता होती थी। इसके लिए उन्हें कर्मचारियों को भी आवश्यकता होती थी। अतः महाजनपदों के राजा लोग द्वारा समय समय पर लगाए उपहार पर निर्भर न रहकर अब नियमित रूप से कर वसूलने लगे थे, मतलब टैक्स वसूलने लगे थे। फसलों पर लगाए गए कर सबसे महत्वपूर्ण थे। फसल पर भी कर लगा दिया गया था जो सबसे महत्वपूर्ण था। वे क्योंकि अधिकांश लोग कृषक थे, अधिकांश लोग खेती करने वाले थे, किसान थे, तो इसलिए उन्होंने क्या किया कि सबसे पहले फसल पर कर लगाया। प्रायः उपज का एक एक बट्टा छेवां हिस्सा कर के रूप में निर्धारित किया जाता था, जिसे भाग जिसे भाग कहा जाता है। इतना भाग उसे कर के रूप में चुकाना पड़ता। कारीगरों के ऊपर भी कर लगाए गए जो प्रायः श्रम के रूप में चुकाए जाते थे, जैसे कि बुनकर, लोहार या सुनार को राजा के लिए महीने में एक दिन काम करना पड़ता था। पशुपालकों पशुपालकों को जानवरों या उनके उत्पादन के रूप में कर देना पड़ता था। व्यापारियों को सामान खरीदने बेचने पर भी कर देना पड़ता था। आखेटक संग्रह को मतलब शिकारियों को भी जंगल से प्राप्त वस्तुएं देनी होती थी। ये सभी कर के रूप में राजा लोग वसूलना शुरू किए थे। कृषि में परिवर्तन, अगला टॉपिक है कृषि में परिवर्तन।
कृषि में परिवर्तन। इस युग में कृषि के क्षेत्र में दो बड़े परिवर्तन आए। हाल में फाल अब लोहे के बनने लगे और कठोर जमीन को लकड़ी के फाल की तुलना में लोहे के फाल से आसानी से जोता जा सकता था। इस कृषि परिवर्तन में क्या हुआ था, पहले क्या था, लकड़ी का हल से जोता करते थे, लेकिन इसमें लोहे का फार बनाया गया, फाल बनाया गया, जिससे जमीन को कोड़ने में आसानी हुई और इससे कठोर जमीन को भी आसानी से जोता जा सकता था। इसमें फसल को उपज बढ़ गई। इससे क्या हुआ कि फसल जो था उसके उपज बढ़ गई। दूसरे लोगों ने धान के पौधा का रोपण शुरू किया, अर्थात खेतों में बीज छिड़क कर धान उपजाने के बजाय धान की पौधा तैयार कर उनका रोपण करने लगे। बीज शुरू किया गया। अब पहले के तुलना में बहुत ज़्यादा पौधे जीवित रह जाते थे, इसलिए पैदावार भी ज़्यादा होने लगी। इसमें काम कमर तोड़ परिश्रम लगता था। ये काम ज़्यादातर दास दासी, भूमिहीन खेतिहर मजदूर किया करते थे। इस तरह के काम जो था उसमें बहुत ज़्यादा परिश्रम यानी मेहनत लगता था, जो कि ज़्यादातर जो दास दासियाँ होती थी, भूमिहीन खेतिहर जो होते थे, मजदूर, वही लोग सिर्फ यह काम करते थे। क्या तुम बता सकते हो कि राजा इन परिवर्तनों को प्रोत्साहन क्यों देते होंगे? राजा इन परिवर्तनों को प्रोत्साहन क्यों देते होंगे? क्योंकि इससे खेती की मात्रा बढ़ने लगी थी और लोग, ज़्यादातर लोग खेती करना शुरू कर दिए थे, इसलिए प्रोत्साहन दिया जाता था। सूक्ष्म निरीक्षण। सूक्ष्म निरीक्षण। पहला मगध। मानचित्र इतना में मगध ढूंढे। लगभग 200 सालों के भीतर मगध सबसे महत्वपूर्ण जनपद बन गया था। गंगा या सोन जैसी नदियां मगध से होकर बहती थी। यह यातायात, जल वितरण, जमीन के उपजाऊ बनने के बहुत महत्वपूर्ण थी। मगध का एक हिस्सा जंगलों से भरा था। इन जंगलों में रहने वाले हाथियों को पकड़कर उन्हें प्रशिक्षित कर सेना के काम में लाया जाता था। जंगली हाथी को क्या किया जाता था, पकड़कर उसे ट्रेनिंग दिया जाता था और उसे सेना के काम में लाया जाता था। यही नहीं, जंगलों के जंगलों से घर, गाड़ियां तथा रथ बनने की लकड़ियां भी मिला करती थी। इसके अलावा इस क्षेत्र में लौह अयस्क की खदानें मजबूत आधार हथियार बनाने के लिए ये बहुत उपयोगी थे। जो मगध था उसमें इन सभी चीज़ें की खोज हुई थी। मगध में दो बहुत शक्तिशाली शासक बिंबिसार और अतासुत यानी अजातशत्रु हुए। दो शक्तिशाली शासक थे, एक था बिंबिसार और एक था अजातशत्रु। अन्य जनपदों को जीतने के लिए ये हर संभव साधन अपनाते थे। महाजनपद एक और महत्वपूर्ण शासक थे। उन्होंने अपने नियंत्रण का क्षेत्र इस उपमहाद्वीप के उत्तर पश्चिमी भाग तक फैला लिया था। बिहार में राजगीर, आधुनिक राजगीर कई सालों तक मगध की राजधानी बनी रही। बाद में पाटलिपुत्र पाटलिपुत्र जो आज पटना के नाम से जाना जाता है, उसकी राजधानी बनाया गया। तेईस सौ साल पहले की बात है, मेसिडोनिया का राजा सिकंदर विश्व विजय करना चाहता था। मेसिडोनिया का जो राजा था सिकंदर, वह विश्व विजय करना चाहता था। पूरी तरह फसल ना होने पर भी वह मिस्र और पश्चिमी एशिया के कुछ राज्यों को जीतता हुआ भारतीय उपमहाद्वीप में ब्यास नदी के किनारे तक पहुँच गया था। जो सिकंदर था वह पश्चिमी एशिया से राज्यों को जीतते हुए भारतीय उपमहाद्वीप के ब्यास नदी के किनारे तक पहुँच गया था। जब उसने मगध की ओर कूच करना चाहा, मतलब अपनी सेना लेकर मतलब विजयी होने की चाहा, तो उसके सिपाहियों ने इनकार कर दिया। वे इस बात से भयभीत थे कि भारत के शासकों के पास पैदल रथ और हाथियाँ की बहुत बड़ी सेना थी, इसलिए वह डर कर इस बात से उनकी सेना, जो सिकंदर का सेना था, वह क्या कर दिया, इनकार कर दिया था। इन सेनाओं और ऋग्वेद से उल्लेखित सेनाओं के बीच तुम्हें क्या अंतर दिखता है? आगे देखिए, विजय वजी, जैसा तुम अपने पढ़ा, मगध एक शक्तिशाली राज्य बन गया था। उसके नज़दीक ही वज्जी राज्य था, जिसकी राजधानी वैशाली यानी बिहार थी। यह एक अलग किस्म की शासन व्यवस्था थी जिसे गण या संघ कहते थे। गण या संघ क्या है? तो गण शब्द का प्रयोग कई सदस्यों वाले समूह के लिए किया जाता है, जबकि संघ अर्थात संगठन या समूह या सभा के लिए किया जाता है। गण या संघ में कई शासक होते थे। कभी-कभी लोग एक साथ शासन करते थे, एक साथ शासन करते थे, जिसमें से प्रत्येक व्यक्ति राजा कहलाता था। जिसमें से जितने भी व्यक्ति हुआ करते थे उस समूह में, वह प्रत्येक व्यक्ति राजा कहलाता था। ये सभी राजा विभिन्न अनुष्ठानों को एक साथ संपन्न किया करते थे। सभाओं में बैठकर ये बातचीत, बहस, वाद विवाद जरिए तय करते थे कि क्या करना और किस तरह करना है। शत्रुओं के आक्रमण से निपटने के लिए मिलकर चर्चाएं करते थे। स्त्री, दास तथा कमकर कामकर इन सभाओं में हिस्सा नहीं ले सकते थे।
बुद्ध तथा महावीर, जिनके बारे में तुम अध्याय सिक्स में पढ़ोगे, चैप्टर सिक्स में इसके बारे में पढ़ेंगे। दोनों ही गण या संघ से संबंधित थे। जो बुद्ध और महावीर थे वह दोनों क्या थे? गण या संघ से संबंधित थे। बौद्ध साहित्य में संघ के जीवन का बहुत ही सजीव वर्णन मिलता है। संघ जो जीवन है उसमें बौद्ध साहित्य का बहुत ही ज़्यादा वर्णन मिलता है। वज्जी संघ का यह वर्णन दीघ निकाय से लिया गया है। दीघ निकाय एक प्रसिद्ध बौद्ध ग्रंथ है। जो दीघ निकाय होता है वह प्रसिद्ध बौद्ध ग्रंथ है जिसमें बुद्ध के कई व्याख्यान दिए गए हैं। इन्हें करीब तेईस सौ साल पहले लिखा गया था। इसे तेईस सौ साल पहले लिखा गया था। अजातशत्रु और वज्जी संघ। अजातशत्रु वज्जी संघ पर आक्रमण करना चाहते थे। उन्होंने अपने मंत्री वस्सकार को बुद्ध के पास सलाह के लिए भेजा। बुद्ध ने उनसे पूछा कि क्या वज्जी सभाएं नियमित रूप से होती है तथा उनमें सभी सदस्य उपस्थित होते हैं। जब उन्हें पता चला कि ऐसा होता है, उन्होंने कहा कि वज्जीवासी तब तक उन्नति करते रहेंगे जब तक वे पूर्ण रूप पूर्ण और नियमित सभाएं करते रहेंगे, आपस में मिलजुल कर काम करते रहेंगे, पारंपरिक नियमों का पालन करते रहेंगे और बड़ों का सम्मान समर्थन और उनकी बातों पर ध्यान देते रहेंगे और वज्जी महिलाओं के साथ जोर जबरदस्ती नहीं करेंगे, बंधक नहीं बनाएंगे, शहरों तथा गांवों में चैत्यों का रखवार रख रखाव करेंगे, विभिन्न मत मतावलंबी संतों का सम्मान करेंगे और उनके आने जाने पर कोई रोक नहीं लगाएगा, तभी वह विजय हासिल कर सकते हैं। यह बुद्ध ने उन लोगों को विचार विमर्श करके समझाया। कई शक्तिशाली राजा इन संघों को जीतना चाहते थे। इसके बावजूद उनका राज्य से लगभग पंद्रह सौ साल पहले तक चलता रहा। उनके बाद गुप्त शासकों ने गण और संघ पर विजय प्राप्त कर उन्हें अपने राज्य में शामिल कर लिया। इसके बारे में तुम चैप्टर टेन अध्याय दस में पढ़ोगे। अयंत्र अपने एटलस में यूनान और एथेंस को ढूंढो। लगभग लगभग 2500 साल पहले एथेंस के लोगों ने एक शासन व्यवस्था की स्थापना की जिसे प्रजातंत्र या गणतंत्र किया गया। जो एथेंस के लोग थे वह एक शासन व्यवस्था की स्थापना किया था जिसे प्रजातंत्र या गणतंत्र किया गया। मतलब इसमें लोगों के द्वारा राजा को या शासन चलाने वालों को चुना जाता था। गणतंत्र में भी वही होता था। यह व्यवस्था लगभग 200 सालों तक चली।
इसमें तीस साल के ऊपर के उन सभी पुरुषों को पूर्ण नागरिकता प्राप्त थी जो दास नहीं थे। वह एक सभा थी जो महत्वपूर्ण विषयों पर निर्णय लेने के लिए साल भर कम से कम चालीस बार बुलाई जाती थी। साल भर में कम से कम चालीस बार बुलाई जाती थी। इन सभा में सभी नागरिक भाग ले सकते थे। यह जो सभा हुआ करता था इसमें सभी नागरिक भाग लिया करते थे और ले सकते थे। शासन के कई पदों पर नियुक्तियां लॉटरियों द्वारा की जाती थी। सभी नागरिकों को सेना और नौसेना में अपनी सेवाएं देना देनी होती थी। औरतों और नागरिक का दर्जा नहीं मिलता था। व्यापारिक तथा शिल्पकार के रूप में एथेंस में रहने वाले और काम करने वाले बहुत से विदेशियों को भी नागरिक अधिकार नहीं मिले थे। एथेंस में खदानों, खेतों, घरों और कार्यशालाओं के काम कर रहे दासों को भी नागरिक अधिकार नहीं मिले थे। कल्पना करो, क्या एथेंस में वास्तव में जनतंत्र था? क्या एथेंस में वास्तव में जनतंत्र था? तो एथेंस में वास्तव में बनाया तो गया था गणतंत्र और जनतंत्र, लेकिन अधिकतर लोगों को अधिक नागरिक अधिकार नहीं मिल पाया था। तो इससे साबित होता है कि जनतंत्र मतलब पूरी तरह से वहाँ पे जनतंत्र लागू नहीं हो पाया था। तो ये था chapter 5 जो कि हम लोग आज अध्ययन किए और उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को अच्छी तरह समझ में आया होगा। यह सभी एग्जाम्स के लिए महत्वपूर्ण है और साथ ही का जो Class 6 के हैं उसके लिए तो आवश्यक है ही, बाकी के कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम के लिए की दृष्टि से भी यह सभी महत्वपूर्ण है, कक्षा 6 से लेकर 12 तक का history. तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोग को अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे like share और कमेंट करके अपना सुझाव ज़रूर दे, जिससे इस कार्य में आपका योगदान हो और कुछ भी गलतियां अगर हो तो आप कमेंट के माध्यम से बताएं जिसको हम सुधार कर सकें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, जय हिंद।